हाय वॉस मैं हूँ डॉक्टर प्रेम जी आयुर्वेदिक। आज मैं इस वीडियो में आपको बबुल पेड़ के बारे में बताने वाला हूँ। इस बबुल को संस्कृत में भरभरा और तेलुगु में तुम्मा और इंग्लिश में इंडियन गम अरबिका ट्री बोलता है और इसे लैटिन में अकाशिया अरबिका बोलता है। इस बबुल पेड़ बहुत टाइप की होता है। इसमें काला बबुल रहता है और सफ़ेद बबुल रहता है और छोटी बबुल और कस्तूरी बबुल और इसके साथ कचरा बबुल भी रहता है। जैसा अभी मैं इसको, इस वीडियो में आपको दिखाने वाली ये बबुल है, ये काला बबुल है, ठीक है। देखिए, ये पेड़ दिखने में काला रहता है, इसलिए इसे काला बबुल बोलता है। ये बड़ा पेड़ है। इस पेड़ की गुण और इसकी फ़ायदे के बारे में आप जानकारी के लिए मेरी इस चैनल को आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि मेरी नया वीडियो अपडेट पाने के लिए। देखिए, ये पेड़ स्त्री और पुरुषों की कमजोरी को दूर करने के लिए एक बेहतरीन महत्वपूर्ण पेड़ है। इस पेड़ की गोंद और इस पेड़ की गोंद के साथ मिश्री को लेकर समान भाग में यानी समान मात्रा में लेकर चूर्ण बनाकर रख लीजिए। इस गोंद और मिश्री का चूर्ण को आप रोज़ एक या दो बार दो ग्राम से लेकर पाँच ग्राम तक खाकर एक ग्लास दूध पीने से शारीरिक दुर्बलता दूर हो जाती है और शरीर को शक्ति देकर शरीर को बाहुबली बनाती है। यानी कि शरीर की कमजोरी को दूर करके शरीर को हाथी जैसी ताकत देने वाली ये एक बेहतरीन पेड़ है। और इस पेड़ को यूज़ करके अतिसार बीमारियां को भी ठीक कर सकता है और टूटा हुआ हड्डी को फिर से जोड़ने के लिए इसका गोंद की चूर्ण और फल की चूर्ण दोनों को बराबर मात्रा में लेकर दिन में दो बार आधा चम्मच से एक चम्मच तक शहद के साथ खाने से ये टूटा हुआ हड्डी जोड़ सकता है और वो भी थोड़ी दिन में जोड़ने वाले हैं। इस पेड़ की गोंद और फूल में टूटा हुआ हड्डी को फिर से जोड़ने के लिए बहुत गुण रहता है। अगर किसी को हड्डी टूटा है, ज़रूर अभी जो मैं बताया ऐसा आप कर लीजिए, आपको थोड़ी दिन में फिर से जोड़ सकता है टूटा हुआ हड्डी को। और इस पेड़ को यूज़ करके कमर दर्द को ठीक कर सकता है और वीर्य वृद्धि के लिए भी ये पेड़ बहुत लाभदायक होता है। और कान में दर्द और कान से खून आना और कान के अंदर घाव पड़ना, ये सब कान की हर तरह की बीमारियाँ को इस पेड़ की फूल को और सरसों का तेल को यूज़ करके कान की हर तरह की बीमारियाँ को भी ठीक कर सकता है। और फटी एड़ियों को फिर से सुंदर बनाने के लिए और इसके साथ ज़्यादा पसीना आने को रोकने के लिए भी ये बहुत अच्छी पौधा है। और स्त्रियों की लुकोरिया में यानी वाइट डिस्चार्ज को बंद करने के लिए भी ये बेहतरीन अद्भुत पेड़ है। पेड़ की गोंद और फल को लेकर स्त्रियों की लुकोरिया को पूरी तरह ठीक कर सकता है। और इसके साथ इस पेड़ को यूज़ करके सिर दर्द और हृदय की दर्द और हिकअप्स और दांत की हर तरह की समस्या को दूर कर सकता है इस बबुल पेड़ को यूज़ करके, जैसे कि दांत को कीड़ा पड़ना और दांत की पीलापन, दांत की कालेपन और दांत की कमजोरी को भी। और ऐसा इस पेड़ में आदमी की हर तरह की बीमारियां को ठीक करने के लिए इस पेड़ में बहुत गुण रहता है। मैं इस पेड़ की एक एक चीज़ को यानी पेड़ की छाल को, फूल को और पत्ते को और फल को लेकर मैं आपको और इसके साथ गोंद को भी, इस पेड़ की गोंद को भी लेकर एक एक बीमारियां को कैसा ठीक कर सकता है, मैं आपको एक एक वीडियो बना करके बताने वाला हूं। आप ऐसा अच्छा अच्छा वीडियोस की जानकारी के लिए मेरी इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि मेरी नया वीडियो अपडेट पाने के लिए। आपको इस वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिए। इस वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।